Hello guys, welcome back to my channel. और कैसे हो सब? I hope कि सब बहुत अच्छे से होंगे, मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे। और गाइस मैं भी अच्छी हूँ। आज हम बनाना शुरू करते हैं वेज मेयोनीज sandwich. ये बड़ी आसानी से घर में रखी वेजिटेबल से बन जाता है। आप इसे बच्चों के टिफ़िन में, morning breakfast में, इवनिंग स्नैक्स में दे सकते हैं। गाइज़ आज की मेरी ये रेसिपी अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, कमेंट्स करना और बताना आज की मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। अगर अच्छी लगी हो तो शेयर भी कर देना। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना, साथ में बेल आइकन जरूर प्रेस कर देना, जिससे मेरी सभी वीडियो को नोटिफिकेशन आपको मिलेगी और आप भी मेरी वीडियो सबसे पहले देख सकेंगे। तो गाइज़ यहाँ पर देखिए मैंने लिया है एक खीरा जो कि मैंने छील कर इन्हें दो पीस में कट कर लिया है और दो टमाटर, साथ में है दो प्याज और एक शिमला मिर्च। तो इन सब्जियों को मैंने धोकर अच्छे से छील कर रख लिया है और इन्हें अब बारीक बारीक चॉप कर लेंगे। तो ये देखिए मैंने सभी वेजिटेबल्स को बारीक बारीक कट कर लिया है। आप वेजिटेबल्स में ग्रीन शिमला मिर्च, येलो शिमला मिर्च या रेड शिमला मिर्च या सेलरी, जो भी आपको वेजिटेबल पसंद हो वो ऐड कर सकते हैं। सभी बारीक कटी हुई वेजिटेबल्स को एक बाउल में हम ट्रांसफ़र कर लेंगे। अब ऐड करेंगे कुछ मसाले। तो हाफ टी स्पून मैंने ऐड कर दिया है यहाँ पर ब्लैक पेपर और नमक करेंगे स्वाद के अनुसार। और ये देखिए मैंने यहाँ पर लिया है वन टेबल स्पून मेयोनीज़। इसे वेजिटेबल्स के अंदर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और ये देखिए मैंने ली है ब्रेड की स्लाइसेस। तो वाइट ब्रेड मैंने यहाँ पर यूज़ किया है, आप ब्राउन ब्रेड का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो एक ब्रेड पर मैंने लगा दिया है तंदूरी सॉस और दूसरे पे लगाएंगे हम थोड़ा सा मेयोनीज़। अब रख देंगे वेजिटेबल्स, अच्छे से सेपरेट कर लेंगे ब्रेड के ऊपर। और ये देखिए इसके बाद हम ऐड कर देंगे लिक्विड चीज़ ऐड कर देंगे। मैं यहाँ पर लिक्विड चीज़ का इस्तेमाल कर रही हूँ, आप यहाँ पर साइडर चीज़ या चीज़ स्लाइस का भी यूज़ कर सकते हैं। और ये दूसरी स्लाइस से हम इसे कवर करेंगे ब्रेड को। और ये हम बनाने वाले हैं ट्रिपल लेयर वाला sandwich. और एक बार फिर से हम लगा लेंगे तंदूरी सॉस, अच्छे से सेपरेट कर लेंगे इसे। फिर से वेज मेयो, दूसरी स्लाइस पे मेयोनीज़ को सेपरेट करेंगे। इसके बाद लिक्विड चीज़ ऐड कर देंगे।
और ब्रेड की स्लाइस से इसे कवर कर लेंगे। और गाइस इसे मैं रखने वाली हूँ टोस्टर में। आप इसे पैन के अंदर भी सेक सकते हैं, थोड़ा बटर लगाकर। मैं बिना बटर के ही इसे टोस्टर में रखने वाली हूँ। और गाइस ये देखिए मैंने दूसरा sandwich भी बनाकर तैयार कर लिया है और इसे भी मैं कवर करूँगी और इसे भी टोस्टर में रख दूँगी जाकर। तो ये देखिए guys sandwich triple layer mayo sandwich बनकर रेडी है। तो ये देखिए देखने में कितना यमी यमी लग रहा है ना, एकदम बड़ा टेस्टी सा। तो गाइस ज़रूर आप भी इसे अपने घर पर बनाइए और बच्चों को दीजिए और आप भी खाइए और इसका टेस्ट बताइए कि कैसा लगा। तो चलिए इसे गाइस अभी हम कट करेंगे और सर्व कर लेते हैं। तो गाइस बताना आज की मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। अच्छी लगी हो तो एक लाइक ज़रूर कर देना और ऐसी ही टेस्टी टेस्टी रेसिपी के साथ हम फिर मिलेंगे। तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.